नमस्कार, जहन सातियों स्वागत है आज आप सभी का हमारे दिर्द संकल भी यूट्यूब चैनल के आज के इस नए वीडियो में मैं विशेक मिसर आज आप सभी लोग के लिए क्लास 6 की NCRT STK चेप्टर 7 की कोस्टन आंसर्स को लेकर के आया हूँ आज ये सारे पूरे बहुती महत्पूर 21 कोस्टन सें जो कि आपके लिए बहुती महत्पूर है और आज आप सभी लोग के लिए बहुती महत्पूर सूचना ये है कि अभी तक आप लोग को जो NCRT की समरी को पढ़ाया जा रहा था उसको अभी स्टॉप कर दिया गया है और उसकी जगे पर आप लोगों को NCRT के question answer series जो ये चल रही है इसको पढ़ाय जाएगा क्यों क्योंकि UPSC 2028 2020 की प्रिलेम परिक्षा आप लोगों के बहुती नजदीक है और मैंने इसको देखते हुए जो लोग UPSC की परिक्षा देने वाले हैं या जो आंगे देंगे उन स NCRT के जितने भी chapter है history, geography, politics, science and economy इन सभी में जितने भी questions बनते हूं सभी questions को एक एक वीडियो में लेकर के आएंगे इसी प्रकार से अभी तक हमने class 6 की NCRT history में chapter 1 से लेकर के 6 तक के जितने chapter हैं ये 6, 6 chapters के question answer आप सभी लोग के सामने रख दिये हैं इसकी मैंने अलग playlist बना की हैं आप channel पर जा करके playlist में देख सकते हैं और इन वीडियोस को देखीगा अगर आप लोगने इसकी समरी को नहीं पढ़ा है तो उसको भी पढ़ लीजेगा वैसे ये अधिक important है ओके चलिए आज किस chapters हमको मिलता है प्राचीन भारत का इतिहास और class 6 की NCRT जो है ये class 6 की total NCRT में हमको मिलता है प्राचीन भारत का इतियास इतियास की NCRT में ओके तो आज की chapter का नाम है नए प्रसन नए विचार और आज इस पूरे chapter में हमको बहुत और जैन धर्म के विशह में जानकारी मिलती है जो की बहुत ही महत्वपूर है और ये प्रलिम में एक नाएक question इस से कोई नहीं आप सभी लोग हमारे answer देने से पहले इसका answer हमको comment box में दिया करें ये वीडियो आप सभी लोग के सामने live चलता है तो आप लोगों से उम्मीद यही रहती कि आप लोग पहले answer को दिया करें चलिए अब इसका answer हम आपको बताते हैं इसका option A बिलकुल correct है अब साखेगर के छतरी राजकुमार थे ओके चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं question number 2 को दूसरा question आप सभी लोग के सामने है बुद्ध को ग्यान कहां प्राप्त हुआ था option A बोद गया option B साची option C सारनात option D अमरावती जो ये बुद्ध थे इनको ग्यान कहां पर प्राप प्राप्त हुआ था question यह तो आपको इसका answer जली से बताना है जली से बताएगा comment box में चलिए इसका answer हम आप लोगों को बताते हैं इसका options A बिल्कुल correct है जो बुद्ध थे इनको बोद गया जो कि बिहार में है आज और बोद गया में people के ब्रिश के नीचे ग्यान प्राप् प्राप्त हैं और देखते हैं question number 3 को तो तीसरा question आप सभी लोगों के सामने है बुद्ध द्वारा पहली बार उपदेश कहां दिया गया था option A साची option B बोद गया option C सारनात या फिर option D अमरावती तो जली से इसका answer हमको comment box में दीजिएगा चलिए अब इसका answer हम आपको बत निकट सारनात के बुद्ध में सारनात में बुद्ध ने पहली बार अपना उपदेश दिया था और इसी घटना की इसमृत में यहाँ पर एक इस्तूप का निर्मार किया गया था जिसको हमने बहुत अच्छी से class 6 की NCRT के chapter 7 में discuss किया है वहाँ पर इसका चित्र भी दिया तो option A प्राकृत, option B संस्कृत, option C तमिल और option D इन में से कोई नहीं तो जल्ली से इसका अंसर हमको comment box में दीजिएगा चलिए अब इसका अंसर हम आपको बताते हैं इसका अंसर है option A अर्थात बुद्ध ने अपनी जो सिक्षा है इसको लोगों को प्राकृत भासा में दी थ ताकि लोग उसे आसानी से समझ सकें परंतु इनका जो लेखन कारे हुआ था ये सामानिता पाली भासा में हुआ था ठीक है और जो ये प्राकृत भासा होती है कौन से होती है तो इस्थान के अनुसार अर्थात जैसे की आज उत्तर प्रदेश में हिंदी बोली आती है अध इक बार पूछा जा चुका है और आप लोगों को इसको अधिक से अधिक याद करके रखना है ठीक है पूस्चन नमर फाइब बुद्ध की मृत्यू कहां हुई थी ऑप्सन ए अमराबती ऑप्सन बी बोद गया ऑप्सन सी भरहुत ऑप्सन डी कुसी नार तो इसका जल्दी कहां पर हुई थी तो बुद्ध की मृत्य हुई थी उसी नारा नामा के किस्थान पर चलिए इसके बाद में बुद्ध के कुछ इनों ने जो तो इनके संदर में हम कुछ जानकारी प्राप्त करते हैं बड़े पैमाने पर तो इसके लिए यहां पर कोस्चन नमर छटा दिय कि बुद्ध की सिक्षाओं के संदर्व में निम्न लिखित कतनों पर विचार कीजिए पहला कतन बुद्ध ने दुख का कारण तृष्णा अर्थात लालसा को बताया जो हमेशा पूरी नहीं हो सकती अगर आप देखते हैं तो लालस हमेशा पूरा नहीं हो सकता है ठीक है दूसरा इनका कतन था कि उन्होंने कहा था कि आत्म सयम अपना कर मनुस्य तृष्णा से मुक्ति पास सकता है अर्थात अपने आप पर सयम रख करके अपनी इंद्रियों को बस में करके हम अपनी तृष्णा को अर्था लालसा को से मुक्ति हो सकते हैं ठीक है इसके बाद मे इनका तीसरा जो उपदेश था, उन्होंने लोगों को दयालू होने, तथा मनुस्य के साथ साथ जानवरों के जीवन का भी आदर करने की सिक्षा दीती, ये उन्होंने तीन सिक्षा दीती है, तो इसके भी से मैं आपको बताना है option a केवल एक सही है ये वाला option b अर्थात दो और तीन सही है option c अर्थात एक दो और तीन ये तीनों सही है option d अर्थात इन में से कोई भी option सही नहीं है ये तीनों ही कतन गलत है तो जल्दी से इसका answer हम को comment box में दीजिएगा कि इसका च्छटे का कौन सा होगा a b c या फिर d चलिए भी इसका answer हम आपको देते हैं इसका option number c विल्कुल correct होगा अर्थात ये तीनों ही option विल्कुल ही correct है ओके चलिए आंगे बढ़ते हैं और देखते हैं question number 7 को ये भी बहुत ही important question है ठीक है अब यहां से हम discuss करेंगे महाबीर स्वामी के बिसे में तो महाबीर स्वामी जो ह option b में है 3000 बर्स पूर्व option c 2600 बर्स पूर्व option d 2500 बर्स पूर्व तो जल्दी से इसका answer हमको comment box में दीजेगा कि महाबीर स्वामी का जन्म आज इसे लगवग कितने बर्स पूर्व हुआ था चलिए भी इसका answer हम आपको बताते हैं इसका answer d विल्कुल correct है अर्थात महाबीर स्वामी का जन्म आज इसे लगवग 2500 बर्स पूर्व हुआ था और यह बज्जी संग के लिच्छवी कुल के एक छत्री राजकुमार थे ठीक है चलिए आँगे बढ़ते हैं और देखते हैं question number 8 को question number 8 आप सभी लों के सामने और यह बहुत ही महतुपूर्व प्रस्न है जै अंगलों में रहने लगे option दूसरा कतन है बारा बर्स तक उन्होंने कठिन वा एकाकी जीवन वैदीत किया इसके बाद उन्हें ज्यान प्राप्त हुआ तो इसमें उपरियों कतनों में से कौन से कतन सही है या फिर हैं तो इसका अंसर जली से हमको comment box में दीजेगा कि इन दो कौनों में से कौन सा कतन सही है या फिर कौन सा कतन गलत है option A अर्थात केवल एक कतन सही है option B अर्थात केवल दूसरा कतन सही है option C अर्थात एक और दो ये दोनों ही कतन सही है ठीक है या फिर option D इन में से कोई नहीं ठीक है तो जल्दी से इसका अंसर हमको comment box में दीजेगा च आप लोगों का मानना है कि 29 बर्स की आयू में इन्होंने अपना घर छोड़ दिया था तो इसमें थोड़ा सा confusion रहता है आप लोग समझेगा यहां पर 30 बर्स दिया जारा NCRT कहती है कि 30 बर्स में इसके बाद ही इनको ग्यान प्राप्त हुआ था चली आँगे बढ़ते हैं question number 9 को यह भी बहुत ही महत्पुर्ण प्रस्ण है महाबीर और उनके अनुयायों ने अपनी सिक्षा किस भासा में दी option A Sanskrit, option B Hindi, option C Tamil, option D Prakrit तो जल्दी से इसका अंसर भी हमको comment box में दीजेगा कि question number 9 का A सही है या B सही है या फिर C सही या फिर D सही है इसका अंसर आपको कुछ इस प्रकार से देना है 9 का अगर A सही है तो A ऐसे ओके A या फिर 9 का अगर B सही है तो 9 का B ओकी bracket में ठीक है इस प्रकार से आपको इसका अंसर देना है चलिए अब इसका अंसर में आपको बताते हैं इसका option D बिल्कुल correct है इसकी यहाँ पर ब्याख्या को भी दिया गया है थोड़ी सी ब्याख्या important है इसलिए मैंने आपको यहाँ पर रख ली है सामान ने बोल चाल की भासा प्राकृत भासा कहलाती है प्रचलन छेत्र के आधार पर उनके अलग-अलग नाम थे जैसे मगद में बोली जाने वाली भासा बोले जाने वाली प्राकृत भासा मगदी कहलाती थी माहाबीर ने अपने सिक्षा के लिए प्राकृत वासा का चुनाप किया था ताकि आम जन उन्हें समझ सकें क्या था कि जो प्राकृत वासा थी ये अलग-अलग जगए पर जो बोली जाने बाली भासा थी प्राकृत का आप समझ सकते हैं कि प्रकति वाली भासा कि इस्थान के अनुसा जहां पर जो भासा बोली जाती हो वो कहलाती है प्रक्षपी बासा ठीक है जो कि यहांपर एक उधांट की तोर पर दिया जार है कि मघद में उस समय बोली जाती थी मघद ही बासा ठीक है चलिए आँगे बढ़ते हे और देखते हैं question number 10 को question number 10 बहुत ही महत्पूर है वैसे अगर देखे जाने तो सारे ही प्रस्ण जितने प्रस्ण है इस चेप्टर में सारे के सारे बहुत ही महत्पूर प्रस्ण है निम्द लिखित में से कौन से कतन जैन नाम से जाने गए महावीर के सिद्धान्त के अनुरूप हैं पहला कतन अहिं किजीगा अर्थात option A केबल पहला कतन सही है और दूसरा वाला गलत है या फिर option B अर्थात केबल दूसरा वाला कतन सही है और पहला वाला गलत है option C अर्थात ये दोनों ही कतन सही है या फिर option D इनमें से कोई ने अर्थात ये दोनों ही कतन गलत है तो जल्दी से इसका answer हमको comment box में दीजिएगा आप लोग जब answer देते हैं तो आपका confidence थोड़ा सा high होता है आपको ऐसा लगता है कि हाँ हमने उत्तर दिया है तो हम आंगे और दे सकते हैं इससे आपकी जिजक छुटती है चलिए आंगे बढ़ते हैं और इसका answer माप लोगों को बताते हैं इसका option C विल्कुल correct होगा इसकी भी ब्याक है को रखा गया है थोड़ी सी ब्याक है उपरी तुझे जो ये दो कथन दिये गए हैं ये दोनों ही कथन सही है जैन सब्द जिन सब्द से निकलाए जिसका अर्थ है विजेता महभीर ने कहा था कि सभी जीब जीना चाहते हैं और सभी के लिए जीवन प्री है अब यहाँ पर आपके पास और प्रस्नोट खड़े होते हैं ये जीन सब्द है एंस्याटी कहती है कि इसका अर्थ है विजेता और कई सारे तक्थियों को अगर आप और मिलाते हैं तो इसके कई और अर्थ भी निकलते हैं ठीक है इसका बैसे अर्थ जो है ये सामान तोर प कि आप सकता नहीं है आप इसको विजेता ही समझी का जिनका आर्थ है विजेता ठीक है और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कोस्टन नमबर 11 को ग्यार्मा प्रसन आप सबी लोग के सामने हैं दिया जा रहा है कि निमलिखित में से कौन सा या फिर से कतन बौद संग के संदर्ब में सही हैं और पहला कतन संग बिखु बिच्चु बिचुणियों का एक संगटन था जहां घर त्याग करने बाले लोग एक साथ रह सकते थ दूसरा कतन संग में रहने वाले बौद बिच्चुणियों के लिए बनाए गए नियम बिने पिटक नाम की गरंथ है जिसमें मिलता है तो इसमें से कौन सा कतन सही है नीचे देगे कूट का प्रियों करके आपको उत्तर बताना है Option A बिल केवल एक अर्थात केवल ये वाला कतन सही है और ये वाला कतन गलत है Option B केवल दूसरा कतन सही है और पहला वाला कतन गलत है Option C एक और दो दोनों कतन सही है और Option D इन में से कोई ने अर्थात ये वाला भी कलत है और ये वाला भी गलत है तो जल्दी से हमको बताएगा कि 11 में का A सही है या B सही है या C सही है और या फिर D सही है चलिए अब इसका answer हम आप लोगों को बताते हैं इसका option C विल्कुल correct है अर्थाथ जो संग के बिच्चु बिच्चु थे और जो बिच्चु थे इनका एक संगठन था और जहां पर यह रहते थे यह क्या करते थे अपने घर को त्या करके एक साथ में रहते थे ठीक है और इसके बाद में इसको संग कहा जाता था ठीक है और जो संग में रहने वाले बौद थे इनके वो बिच्चुओं के लिए बनाएगे कुछ नियम थे ठीक है बहुत विचुदित जो थे इनके लिए कुछ नियम बनाए गए थे और ये सारे नियम हमको बिने पिटक नाम की ग्रंद में मिलते हैं और उसके अनुसार ही इनके इतिहास को जाना गया है ठीक है और आंगे बढ़ते हैं और देखते हैं question number 12 को अब जो भी प्रसन आप सभी लोग के सामने आते हैं आप लोग समझ रहे होंगे कि इसी प्रकार से पूँचे हैंगे तो आप लोग ऐसा बिलकुल भी समझ करके confused ना हो ये प्रसन एक ही होता एक प्रसन को कई तरीके से पूँचा जा सकता है अब मान लीजेगा कि मैंने आपक उसको में किस पुस्तक के दोरा प्राप्त होते हैं ठीक है किस पुस्तक में इनके नियमों को लिखा आ गया है तो ऐसे कई सारी प्रसन बन सकते हैं तो आप चार आपसन दे देगा आपको उसमें आपको बिनाई पिटक चुनना है तो इस प्रकार से एक प्रसन से कई प्रसन बन सकते हैं, तो आप लोग इसके आवस्टिक ध्यान रखें, ठीक है, इसके बाद में आपसन आता है, question number 12, निम्न लिखित में से कौन सा कतन, बौध संग के संदर्ब में सही नहीं है, पहला कतन, संग में पुरसों और इस्तुरियों के रहने के लिए अलग विवस्ता थी, इ उनके माता-पिता की अनुमति लेनी होती थी, या फिर D, विवाहित इस्तुरियों को संग में प्रवेश के लिए उनके माता-पिता से अनुमति की अबस्ता होती थी, तो इसका अंसर आप लोग के सामने है, और बहुती सराल अंसर है इसका, ठीक है, कोई भी बेक्ति देख गलत है, ठीक है, अटा सही नहीं है, इनमें चार कतन दिया है, इनमें कौँ सा कतन गलत बताया गया, तो इनमें जो आप्चन D है, ये बिलकुल करेटे अटा ये वाला कतन गलत दिया गया है, अब इसकी ब्याख्य को भी हम लोग समझ लेते हैं, जो बिनेपटिका आए, इस कि उनके पती की अनुमति लेने आभर्शक था अर्थाद वो अपने हस्बेंड की अनुमति लेती थी ठीक है चलिए आंगे बढ़ते हैं और देखते हैं कोश्चन नंबर 13 को ये भी बहुती महत्पूर्ण प्रसन हैं सारे प्रसन 13 दिया जा रहा है कि बिहार किसे कहते हैं बि बिहार बहुत बिच्छुओं और बिच्छुणियों के सरण स्थली थी जो कि बाद में निवास में बदल गया इसके अदमें तीसरा कतन दिया जा रहा है कि प्राया किसी धनी वैपारी राजा अत्वा भू स्वामी दोरा दान में दी गई भूमे पर बिहार का निर्मान हो तो आपको बताना है कि इन में से ये तीन कतन दिया रहे हैं एक दो और तिन इन तीनों कतनों में से कौन से या पिर कौन सा कतन सही है इसके लिए आप इन कूर का इस्तिमाल कर सकते हैं आपसन ए अर्थात केवल एक कतन पहला कतन सही है आपसन बी अर्थात केवल तीसरा कतन स और option D अर्ठात 1, 2 और 3 ये तीनों ही कतन सही हैं तो जल्दी से इसका अंसर हमको comment box में दीजिएगा चलिए भी इसका अंसर हम आपको बनाते हैं इसका option D बिलग स्कान Tuesday करेक्ट है अर्ठात ये तीनों ही कतन आपको सही दिये जारहे हैं यह तीन कर्थण आपको दिये गए हैं कि कुछ सेल कृते तिया जिर जिनको बिहार कहा जाता था इसकी बाद में भीछु बिहार को कैया जाता था ठीक है इनके निवासिस्तल को बाद में बिहार कहा जाने लगाता ठीक है चलिए आंगे बढ़ते हैं और देखते हैं कोस्चन नमर 14 को कोस्चन नमर 14 अप सभी लोगे सामने काफी बड़ा प्रस्ट है आसरम विबस्ता के अंतरगत निम्न लिखित कतनों पर विचार कीजिये पहला असरम विबस्ता के अंतरगत चार आसरमों की विबस्ता की गई थी पहला है ब्रह्मचर दूसरा है ग्रहस्त तीसरा है बानप्रिस्त और चौता है सन्यास ठीक है इसके बाद में दूसरा कथन दिया जा रहा है ब्रह्मचर के अंतरगत ब्रामः चत्री और बैस्विसत सादा जीवन बिता करके बेदों का अध्यन करें इसके बाद में तीसरा के अंतरगत उन्हें बिवा कर एक ग्रहिस्त के रूप में रहना होता था बानप्रिस्त के अंतरगत उन्हें जंगल में रहकर साधना करनी होती थी अंतरथा उन्हें सब कुछ त्याक करके सन्यासी बन जाना था तो इसका आंसर हमको जल्दी से comment box में दीजेगा कि इन चारो कतनों में से कौन से कतन सही है ठीक है इसके लिए आप कुछ कूट का इस्तेवाल कर सकते हैं चलिए इसका आंसर तो आप सबीलों की सामने आ चुका है अर्था ये चारो ही कतन सही इसके अंतरगत जो ब्राह्मन चत्री या फिर बैस्ते उनको साधा जीवन बितागर के बेदों का अध्यन करना होता था अर्था बेद पाट करते थे वो ठीक है और इसके बाद में जो तीसरा यहां पर दिया जा रहा है वो यह है कि ग्रहस्त आस्रम के अंतरगत कुछ ऐसा होता था कि जो भी ग्रहस्त आस्रम में आता था उसको बिवा करने के बाद में अपना ग्रहस्त का जीवन सुरू करना होता था अर्थाथ वो साधी करने के बाद में अपने पती पतनी मिलकर के रहते थे और साथी में अपना जो तो जो भी निटक्रिया होती उसको करते थे इसके बाद में चौटा ओस्मार जो चौटा आपन साधननी होती और उन्हें अ. そうा मेंबर 15 को जो कि बहुत ही महत्पूर्ण है जिस समय बुद्ध उपदिश दे रहते उसी समय या उससे भी थोड़े पहले कुछ अन्य चिंतक भी कठिन प्रस्णों का उत्तर ढूनने का प्रयास कर देते यह जो प्रस्ण थे यह बहुत ही महत्पूर्ण थे यह चिंतक उपनि तीसरा कतन आपके सामने है दूसरा कतन दिया जा रहा है कि उपनिसत का साब्दिक आर्थ है कि गुरू के समीप बैठना तीसरा कतन है कि इस ग्रंत में अध्यापकों और विद्यार्थियों के बीच बाचित का संकलन किया गया है चलिए अब इसका अंसर हमको जली से कमेंट option सही होगा ये कौन सा प्रस्न और पंदमे का कौन सा option सही होगा ठीक है इसके लिए आपको आपको तीन ऐसान पहला दूसरा और तीस ठीक इन में से कौन सा खतन सही है इसके लिए आपको ये कुछ तो कूट भी दिया रहे- आर्थाथ पंद्रह का जिसमें केबल और तीनी तीनों की कतन सही हैं तो जली से इसका अंसरम को comment box में दीजिएगा चलिए इसका अंसरम आपको बताते हैं इसका option D विल्कुल correct है इसकी यहां पर ब्याख्या दी गई है जो की काफी लंबी चौड़ी आपको दिखाई दे रहे होगी लेकिन यह आधिक लंबी चौड़ी है नहीं दिया जा रहा है कि जो उपनिसत थे यह एक उत्तरबैदी गरंत का हिस्सा है अब जो यह गरंत है इनमें अध्यापक जो थे और जो बिद्यार्थी थे इन दोनों लोगों के बीच में जो बातचीत हुआ करती थी इसका संकलन दिया गया है ठीक है और इसके बाद में ये प्राया बिचार सामाने बारतालाब के रूप में प्रस्तूत किये गए अर्था जो अध्यापक जो बिद्यार्थियों के बीच में बातचीत हुआ करती थी उनके बिचार दिये गए जो कि सामाने बारतालाप के रूप में प्रस्तूत किया गया है अर्था कहानी के रूप में ठीक है अब इन चिंतकों के अधिकांस का ठीक है इन चिंतकों में अधिकांस का यह मानना था कि इस बिस्व में कुछ तो ऐसा है जो कि इस्थाई है अर्था पूरे बिस्व में मनु आत्मा तथा ब्रम एक ही है ठीक है आत्मा और परमात्मा एक ही है चलिए तो आंगे बढ़ते हैं और देखते हैं को सिक्स्टीन को यह भी बहुती महत्तोपूर्ण प्रस्ण है इसका उत्तर भी आप सबी लों के सामने आही चुका है को से नुबर 16 दिया जा रहा है कि उपनि C और D और इन चारों में से यह पूछा जा रहा है कि कौन से कतन सही नहीं है पहला कतन है इन चर्चाओं में भाग लेने बाले अधिकांस, पुरुस, प्राम्मन तता राजा होते थे दूसरा कतन है इनमें कभी-कभी गारगी जैसी इस तरी विचार को का भी उलेक मिलता है option इसके बादें C और थात बिदुता के लिए प्रसिद गारगी राजदरवारों में होने बाले बाद बिबाद में हिस्सा लिया करते थे इसके आदें option D दिया जा रहा है कि निर्धन बेक्ति भी इस तरह के बाद बिबाद में बढ़ चड़के हिस्सा लेते थे तो इसका option option D जो कि गलत है अर्थाथ जो निर्धन बेक्ति होते थे यह बढ़ चड़कर के हिस्सा नहीं लेते थे ठीक है यह जो निर्धन बेक्ति हुआ करते थे इस तरह के बाद-बि-बाद में बहुत ही कम हिस्सा लेते थे ठीक है इसका यहां पर आपको उधारन भी दिया जा रह कि इस तरह का एक अपवाद है यो कि प्रसिद है और ये सत्यकाम जवाला का है सत्यकाम जवाला जवाला ने जवाल का है ठीक है यहां पर सॉरी मैं जवाला बोल गया था जवाल का है सत्यकाम जवाल का नाम उसकी दादी मा के नाम पर पड़ा था ठीक है दूसरा पॉइंट है सत्यकाम के मन में सत्य जानने की तीबर जिग्यासा उत्पन हुई थी गौतम नाम की एक ब्राम्मन ने उन्हें अपने विद्यार्थी के रूप में सुईकार किया था और बाद में बे उनके समय के सरबादिक प्रसिद विचारकों में से एक बन गए थे ठीक है इसके बाद में तीसरा पॉइंट दिया जा रहा है कि उपनिस्दों के कई विचारों का विकास बाद में प्रिसिद्ध विचारक संकराचार के द्वारा किया गया था तो उपनिसदों के बिसे में आपको यहां पर कुछ जानकारी मिली है जो उपनिसद थे उनमें संकली जो बारतल आप है और जो चर्चाएं हैं उनके संदर्प में आपको यहां पर चार आपसन दिये गए थे इनमें से तीन आपसन बिल्कुल सही है ए बी सी और जो डी आपसन मिला है जो की बढ़ चड़कर नहीं बलकी हलका फुलका इस्सा ले लिया करता था इसका नाम था जो तो सत्यकाम जाबाल ठीक है चलिए आंगे बढ़ते हैं और देखते हैं Question No.17 को बहुती अच्छा प्रस्ण है ये और आप सभी लों के सामने है निम लिखित कतनों में से कौन सा कतन सही नहीं है अठात आपको इन चारों कतनों में से गलत कतन बताना की कौन सा कतन गलत है पहला कतन दियाजर की जैन धर्म का समर्तन मुक्षता व्यापारियों द्वार पड़ता था इसके बाद में तीसरा कतन दिया जा रहा है कि बाद की सदियों में उत्तर भारत के साथ-साथ जैन धर्म का बिस्तार गुजरात, तमिल नाडू और करनाटक में भी हुआ ठीक है इसके बाद में ऑप्सन D दिया जा रहा है बर्तमान में उपलद जैन धर्म की जो इसका funding को छल्दी कमेंड वाक्स में दीजेगा कि इन मेंसे कौन सो वुलों के सामने इन मैं से जो एपशन यहीं हो टै जेन धर्म की जो बरतमान उपलब्द सिक्षाएं हैं तो इन सिक्षाएं हैं तो इन सिक्षाओं का लेखन हुआता पंदरा सो बर्स पूर्व जो की गुजरात में गुजरात के बल्लभी नामक इस्थान पर हुआता यहां पर दिया जा रहा है कि बर्तमान में उपलद जैन धर्म की जो सिक्षाएं हैं यह उत्तर प्रदेश के कुछी नगर में नामक की इस्थान पर लिखी गए थी जो की गलत है यह लिखी गए थी आज से पंदरा सो बर्स पूर गुजरात के एक बलबी नामक इस्थान पर ठीक है तो बांकी के जो यहां पर तीन अप्सन दिये जा रहे हैं यह वाले जैन धर्म के समर्थर जो थे वो उन्हें मुक्षिता ब्यापारी हुआ करते थे और जो बी अप्सन दिये जा रहे हैं उनका जैन धर्म को अपनाना बहुत ही कठीन था क्योंकि इनको कीड़े और मकोनों को मारना पड़ता था और इसके बाद में जो उप्सन सी है कि बाद में जो बाद की सदियों में उत्तर भारत के साथ साथ जो जैन धर्म का बिस्तार हुआ था यह गुजरात तमिलनाडोर करका और करनाटक में हुआ था यह अप्सन दिये जा रहे हैं चलिए आंगे महाबीर के अनुयाईयों जाने गए होंगे यहां पर के ने होंगे ठीक है जाने गए महाबीर के अनुयाईयों के संदर्ब में निम्न लिखित कतनों पर विचार कीजी यहां पर गए होंगे ठीक है जैन नाम से जाने गए यह के गलत दिया गया है ठीक है इसलिए यहां पर तो इसके आपर चार कतन तीन कतन दिये जा रहे हैं एक दो तीन इन तीनों कतनों में आपको बताना है कि इन में से कौन से कतन सही हैं पहला कतन है उन्हें भोजन के लिए बिक्षा मांगर के साधा जीवन बिताना होता था था एक जो तो साधा जीवन बिताना इनको भोजन के यह कहीं पर खेती जाकर नहीं कर सकते हैं, कुछ धंदा नहीं कर सकते हैं, कहीं पर नौकरी नहीं कर सकते हैं, इनको भिक्षा मांग करके अपना जीवन बिताना होगा, दूसरा उप्सन, उन्हें पूरी तरह से इमानदारी के साथ, ठीक इमानदारी से रहना और चोरी ना करन पूर्सों बाग, पूर्सों को बस्तों के सहीत, सब कुछ त्याग देना पड़ता था, अर्था जो तीसरा वाला यह उप्शन ही, सबसे कटिन दिया जा रहा है, तो इन में से हमको यह बताएगा, कि इन तीनों बस्तों में से कौन सा उप्शन सही है, ठीक है, उपर युखत क और दो सही इवल तीसरा गलत है या फिर option डी एक दो तीन तीनो सही है तो इसका आंसर हम आपको बताते हैं इसका option डी बिल्कुल correct है अर्थात ये तीनो ही कथन सही दिये गए हैं पहले क्या होता था जब जैन धर्म के अनुजाई थे उनके संदर में या पर कुछ जो तो बात करके या फिर पैसा बचा करके अपना जीवन नहीं बिता सकते थे और दूसरे में दिया जारे इंको इमानदारी के साथ में और बिना चोरी किये हुए जीवन बिताना होता था और इसके बारे में इसके बाद में तीसरे में दिया जारे कि जो भी ब्यक्ति होते जिनमें ये भी बहुत important प्रस्ण है बुद्ध और जैन के युग में ही एक में ही कुछ विद्वान भी खोज कर रहे थे उन में से प्रसिद विद्वानों में से एक विद्वान पारिन ने एक महतुपुर्ण रचना की थी संस्कृत भासा की यह रचना संबंदित है किसी संबंदित है देखीगा जब बुद्ध और जैन का युग चल रहा था तो बहुत सारे विद्वान ऐसे थे जो खोज कर रहे थे अब उन में से एक ऐसे विद्वान थे जिन्होंने एक रचना की थी यह उन्होंने खोज की थी उसके बाद में रचना की थी आप जो यह रचना की थी यह कौन से रचना की गए थी यह संस्कृत वासा में रचना की गए थी और यह रचना की गए थी भूगोल से या फिर खगोल से या फिर आयूरबेट से या फिर ब्याकरण से इन चारों आप् किती वो किस से संबंदित है चलिए इसका अंसर में आपको बताते हैं इन्होंने जो रचना कीती वो option D अर्था द्याकरन से संबंदित है बुद्ध और जैन के युग में पाड़ी ने स्वर और बेंजन को विशेश क्रम में रखकर के सूत्र बनाये थे जो की बीजगडित के रूप में कापी मिलते जुलते हैं जो बीजगडित थे आज की तो बीजगडित के सूत्रों से कापी मिलते जुलते हैं चलिए आँगे बढ़ते हैं और देखते हैं question number 20 को इसके उपर एक point और दिया जा रहा है इसको भी देख लेते हैं इन सूत्रों का प्रियोग कर उन्ह है चलिए आंगे बढ़ते हैं और देखते हैं question number 20 गो यह थोड़ा सा बड़ा प्रसन है और important प्रसन है ठीक है एक जर्थुस्त्र नाम का एक एरानी पैगंबर थे ठीक है जिनका नाम था जर्थुस्त ठीक है उनकी सिक्षाओं के संदर्ब में निम्न लिखित कत्नों में से तो कितन दिए जर्थुस्त्र की सिक्षाओं का संक्रन जेंद अबस्त ठीक HA जेंद अबस्त नाम करत में मिलता है इसके जर्थुस्त्र की मूल वीश्चाओं का सूत्र था सद बिचार सद बचान और सद कार्थशन साहिया एक है आप्षन C एक और दो दोनों कोतन सही है या फिर आप्षन D इन में से एक भी कतन सही नहीं है आताद ये दोनों ही कतन गलत हैं तो जल्दी से इसका अंसर हमको comment box में दीजिएगा चलिए भी इसका अंसर मापको बताते हैं इसका आप्षन C बिल्कुल correct है और आप सभी लोगों के सामने इसकी ब्याक्या भी प्रस्तुत हो चुकी है तो दिया जा रहा कि जर्थूस्त थे ठीक है जर्थूस्त ये थे एक इरानी पैगंबा और उनकी सिक्षाओं का संकलन हमको जेंद अबेंत अबेस्ता नामक की एक पुस्तक है ठीक है एक ग्रंथ है जिसमें हमको इसका जो तो मिलता है संकलन मिलता है ठीक है और जेंदा बेस्ता की भासा तता इसमें बानित रीत रिवाज बेदों की भासा और रीत रिवाजों से काफी मिलते जुलते हैं इसके बिसे में दो पॉइंट दिये जा रहे हैं जो जर्थुस्त थे इनकी मुल सिख्षा का सूत्र था सद विचार सद बचन तता सद कारे ठीक अर्थात है इसवर बल सत्य प्रधानता एबम सत्य विचार सद विचार प्रधान कीजिएगा ठीक है जिसके जरिए हम सांती बन सकें दूसरा पॉइंट दिया ज़र है कि 1000 से अधिक बर्स तक जर्थुस्तरबाद इरान का एक प्रमुक धर्म रहा था बाद में कुछ जर्थुस्तरबादी इरान से आकर के गुजरात और महाराष्ट के तटीय नगरों में बस गए बे लोग ही आज के पार्सियों के पू ठीक है जो जातक कताई हैं इनका संकलन किसके दौरा किया गया था ओप्सन ए जहन अनुवाईयों के दौरा ओप्सन सी बिदेसी यात्रियों के दौरा या फिर ओप्सन डी अर्थात दर्बारियों दर्बारी कभियों के दौरा तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक आप लोगों से एक उम्मिद रहती है कि हमारे आंसर देने से पहले आप लोग कमेंड बॉक्स में आंसर दिया करें चलिए आंगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसके आंसर क्या हो सकता है इसका option B विल्कुल correct है अर्थात इसका option B विल्कुल correct है अर्थात जातक जो कथाएं थ इसका संकलान हमको बहुत भिच्छूओं और इनके जो अनुवाई थे इनके द्वारा किया गया था ठीक है चलिए आंगे बढ़ते हैं और आज की इस चेप्टर में इतने ही questions थे ठीक है और आप लोगों से एक request है कि हमारे इन वीडियो को share जूरू कर दें जिसकी जो उसको पढ़ें और साथ-साथ हमारे सद्रिन संकल यूटूब चैनल पर UPSC की तर्टिंग से प्रॉपर में कराई जा रहे हैं अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे टेली ग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वहां पर जॉइन कर लिजीगा वहां पर अभी तक क सारे PDF आपको मिल जाएंगे और साथ-साथ परड़े आपको वहां पर Study Material भी दिया जाता है ओके तो आप लोगों एक काम कीजिगा कि जो लोगों PC की त्यारी कर रहे हैं उन तक हमारे वीडियो को सेर कर दीजिगा मिलते हैं अगले वीडियो के साथ तक के लिए जहें दोस्त क्ईू स्जब लोगों